इससे पहले की वीडियो क्लास नंबर 23 में हमने 45 सेकेंड्स तक एडिटिंग कर लिया है। आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इसके आगे का एडिटिंग करेंगे। तो चलिए सबसे पहले ऑडियो को सुन लेते हैं कि इस आगे क्या सीन बनाना है। तो चलिए यहाँ से प्ले करते हैं।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी।
तो यहाँ पे स्टॉप करके यहाँ पे पता चल गया है कि सीन में क्या बनाना है, फ्लाइंग सीन बनाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सैम्बल टू में है। तो यहीं पे बैकग्राउंड को ऐड करेंगे। तो बैकग्राउंड को ऐड करने के लिए हम क्या करते हैं, जाते हैं फोल्डर में और एक स्काई कलर जैसे स्काई का बैकग्राउंड लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे फ्लाइंग एनिमेशन सीन है। तो हम यहाँ पे स्काई जैसा टाइप का बैकग्राउंड, ये वाला बैकग्राउंड को लेते हैं, इसको ड्रैग करके एनिमेट सीसी में लेके आते हैं। एक मिनट, यहाँ पर पहले बैकग्राउंड को लाने से पहले आपको यहाँ पे ब्लैंक की फ्रेम बनाना पड़ेगा। यहीं पे आप टाइमलाइन पे आप यहाँ पे राइट क्लिक करके एक ब्लैंक की फ्रेम ऐड करना है। तो राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे इंसर्ट ब्लैंक की फ्रेम के ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद आप बैकग्राउंड के यहाँ पे इस तरह से ड्रैग करके लेके आएंगे और यहाँ पे ऐड करेंगे, तब जाके ये जो बैकग्राउंड है यहाँ पे स्टेज पे ऐड हो जाएगा, यहाँ पे Animate CC में यहाँ पे आ जाएगा। तो इसको जो बैकग्राउंड है इसके साइज़ को स्टेज के अकॉर्डिंग यहाँ पे कर लेते हैं। तो बैकग्राउंड के इस तरह से एडजस्ट कर लेने के बाद आप देख सकते हैं प्रॉपर्टीज़ में ये बीट मैप में बना हुआ है। तो इसको राइट क्लिक करके सैम्बल करेंगे, तो राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू सैम्बल और ओके करेंगे। इसके बाद डबल क्लिक करके इस बैकग्राउंड के अंदर जाएंगे और फिर से राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू सैम्बल के ऑप्शन पे क्लिक करके ओके करेंगे। इसके बाद ये एरो से बैक जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे ऑडियो को प्ले करेंगे और स्टोरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे फ्रेम को इंक्रीज़ करेंगे कि कितना फ्लाइंग एनिमेशन सीन यहाँ पे रखना है, उस हिसाब से यहाँ पे फ्रेम को राइट क्लिक करके इंसर्ट फ्रेम करना है। उसके बाद डबल क्लिक करके अंदर जाना है और यहाँ पे भी फ्रेम को इंक्रीज़ कर लेना है इस तरह से। यहाँ पे ऑडियो का पता नहीं चल रहा है तो हम क्या करेंगे, बैक जाएंगे और यहाँ पर ये जो ऑडियो है इसको यहाँ पे कट करेंगे बीच से। ऑडियो के फ्रेम पे राइट क्लिक करके स्प्लिट ऑडियो करेंगे और इसकी फ्रेम को कॉपी फ्रेम करेंगे। उसके बाद डबल क्लिक करके बैकग्राउंड के अंदर जाएंगे और एक न्यू लेयर बनाएंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, पेस्ट फ्रेम करेंगे। नीचे वाले लेयर को लॉक करना है, उसके बाद प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद ऑडियो वाले लेयर को ऊपर करना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, नीचे जो खाली है लेयर उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैरेक्टर वाला एफ एल ए फाइल पे क्लिक करके यहाँ पर ये जो कैरेक्टर है इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट इन सेंटर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे पेस्ट इन सेंटर पे क्लिक करने के बाद इसको साइज़ को एडजस्ट करना है, उसके बाद इसको रोटेट करना है। तो यहाँ पर ट्रांसफॉर्म में जाके फ्लिप करेंगे। अब इसको यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेने के बाद फिर से करेक्टर वाले एफ एल ए फाइल में जाएंगे और यहाँ पर वो जो कालू कौवा है उसको यहाँ पे ऐड करेंगे। तो इसको कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और कॉपी करके यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे फिर से एक न्यू लेयर बनाएंगे और यहाँ पे पेस्ट इन सेंटर करेंगे। इसको साइज़ को थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इसको फ्लिप करेंगे राइट क्लिक करके। पहले तो इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, उसके बाद इस पर राइट क्लिक करके ट्रांसफॉर्म पे जाके फ्लिप करेंगे और इस कैरेक्टर को इधर साइड में यहाँ पे रख देंगे। उसके बाद ऑडियो को प्ले करके देखते हैं कि क्या सीन बनाना है।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे।
उड़ता
तो यहाँ पे ये जो ब्लू लाइन है इस पे आप ध्यान देना टाइमलाइन के पास। यहाँ पे स्टोरी का अकॉर्डिंग ये जो कालू कौवा है यहाँ पर ये जो टूनी चिड़िया के पास आता है। तो हम क्या करेंगे, यहीं पे इस कालू कौवे को मूव करेंगे, कालू कौवे को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर टूनी चिड़िया के पास यहाँ पे इस तरह से मूव करके लेके आएंगे। जैसे ही आप कालू कौवे को इस तरह से मूव करेंगे तो यहाँ पे ऊपर टाइमलाइन के पास एक की फ्रेम लग जाएगा। आपको उसी लेयर पे राइट क्लिक करके Create क्लासिक ट्विन करना है ताकि ये जो कालू कौवा है वो स्मूथली यहाँ पे उड़ता हुआ आए। तो मैं यहाँ पे प्ले करके दिखाती हूँ कि किस तरह से यहाँ पे एनिमेशन बना है।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? आम।
यहाँ पे स्टॉप करते हैं और यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम पे आ जाते हैं। तो ये जो बैकग्राउंड है इसको हमने क्या किया है, मूव करते हुए आगे की तरफ ऐसा बनाया है। तो ऐसा मूव हो रहा है ना बादल, तो लग रहा है कि चिड़िया उड़ रही है। तो इस तरह जो है ना कुछ टाइम तक ही ये जो मूव हो रहा है बादल, तो इसको बहुत टाइम तक ऐसे मूव करते हुए बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस बैकग्राउंड को सैम्बल करना पड़ेगा। तो राइट क्लिक करके इस बैकग्राउंड को सैम्बल करेंगे और इस बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इसके अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे आप प्रॉपर्टीज़ में देखेंगे ग्राफिक में किया हुआ है, तो आपको ग्राफिक में ही रखना है, अगर नहीं है तो फिर से यहाँ पे आपको सैम्पल करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो बैकग्राउंड है उसको यहाँ पे देख लेना है कि ये एडजस्ट सही से है कि नहीं। उसके बाद टाइमलाइन पे यहाँ पे आपको बैकग्राउंड को यहाँ पे की फ्रेम ऐड करके इस तरह से आगे की तरफ मूव करना है। इस तरह से मूव करने के बाद ऊपर टाइमलाइन के पास जाना है और यहाँ पे राइट क्लिक करके Create क्लासिक ट्विन करना है। अब यहाँ पे प्ले करके देखते हैं कि किस स्पीड से ये बैकग्राउंड मूव हो रहा है। तो ये थोड़ा सा स्लो मूव हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसका फ्रेम को थोड़ा सा यहाँ पे रिमूव कर देंगे। इस तरह से रिमूव करेंगे राइट क्लिक करके और इसके बाद यहाँ पे प्ले करके देखते हैं। तो अब ये जाके सही हुआ है। अगर स्पीड कम है ना तो आपको फ्रेम को रिमूव कर देना है, कुछ फ्रेम को रिमूव करना है। उसके बाद यहाँ पे प्ले करके देखते हैं कि कैसा बना है। तो ये जो कौवा है जो चिड़िया के पास ऐसे चिपक जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, चिड़िया को भी इसी फ्रेम के पास आगे ले जाएंगे और इस पर भी Create क्लासिक ट्विन करेंगे। अब फिर से यहाँ प्ले करके देखते हैं। तो अब ये जाके सही से एनिमेशन हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो ऑडियो है इसको कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करके कॉपी लेयर करेंगे और ये जो कौवा है उसके अंदर डबल क्लिक करके जाएंगे। तो यहीं पे ऑडियो को लेयर को पेस्ट करना है। उससे पहले आप यहाँ पे टाइमलाइन पे देखें तो यहाँ पे बहुत सारे लेयर बने हुए हैं। तो हमें क्या करना है, इसका एक लेयर बनाना है, एक ही लेयर पे रखना है इस कौवे को यहाँ पर। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो एरो है ना बैक एरो, उस पर क्लिक करके बैक जाएंगे। तो अब इस करेक्टर पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे कन्वर्ट टू सैम्पल करना है। नीचे की तरफ कन्वर्ट टू सैम्पल पे क्लिक करके ओके करना है। अब ये जो क्लासिक ट्विन लगा है ना, इसको राइट क्लिक करके इस कैरेक्टर से रिमूव कर लेंगे क्लासिक ट्विन को, और इस वाले की फ्रेम को भी क्लियर की फ्रेम कर देंगे।
इसके बाद आपको फिर से आगे जाना है और यहीं पे फिर से आपको इस कैरेक्टर्स को आगे की तरफ इस तरह से मूव करना है और फिर से यहाँ पे क्लासिक ट्विन देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस कैरेक्टर्स के अंदर डबल क्लिक करके जाना है। इसके बाद इसके लेयर को इंक्रीज़ करना है तो राइट क्लिक करेंगे और इंसर्ट फ्रेम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस लेयर पे राइट क्लिक करके पेस्ट लेयर करके यहाँ पे ऑडियो को पेस्ट करेंगे। तो अब यहाँ पे हम कालू कौवा का टॉकिंग सीन एनिमेशन Create करेंगे। तो वो कैसे करेंगे, यहाँ पे Create करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर साइड में दो ही लेयर है, यहाँ पे एक ऑडियो का लेयर है और एक कैरेक्टर्स का लेयर है। तो हम क्या करेंगे, ये जो माउथ का है, माउथ को हम यहाँ पे लेके आएंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस कैरेक्टर पे डबल क्लिक करके इसके अंदर जाएंगे। तो इस डबल क्लिक करके अंदर जाएंगे। उसके बाद ये हेड है, हेड के अंदर डबल क्लिक करके जाएंगे। उसके बाद ये जो माउथ है, दोनों लिप्स को इस तरह से सिलेक्ट करना है और राइट क्लिक करके कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक करके बैक जाना है और यहाँ पे एक न्यू लेयर Create करना है प्लस के ऑप्शन से। तो यहाँ पे राइट क्लिक करके पेस्ट इन प्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे माउथ पेस्ट नहीं होगा तो आप जूम आउट करना। उसके बाद ये जो माउथ है उसको फ्लिप करेंगे तो ट्रांसफॉर्म पे जाके फ्लिप कर देंगे। अब जैसे पीछे माउथ सेट है ना, वैसे इसको भी माउथ को सेट करना है। इसीलिए पीछे जो माउथ है उसको हमने डिलीट नहीं किया है, सिर्फ कॉपी किया है, क्योंकि यहाँ पे देख कर सेम टू सेम वहाँ पे, अ, सेट करना है जिस तरह से सेट है। तो इस तरह से आपको इसके साइज़ को छोटा करना है और यहाँ पर इस तरह से रोटेट करना है। जैसे आप रोटेट करते हैं तो थोड़ा सा गड़बड़ रोटेट होता है, इसलिए आपको ये जो पॉइंट है इसको इस तरह से ऊपर करना है सेट और इस तरह से रोटेट करना है, तब जाके ये सेट हो पाएगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो कैरेक्टर्स का जो पहले वाला माउथ है उसको डिलीट कर देंगे। तो हेड के अंदर डबल क्लिक करके जाएंगे और ये जो लिप्स है इसको डिलीट कर देंगे, क्योंकि अब इसका कोई काम नहीं है। तो डिलीट बटन प्रेस करके डिलीट करने के बाद आपको बैक जाना है और यहाँ से ऑडियो के अकॉर्डिंग यहाँ पे टॉकिंग करवाना है। तो यहाँ पे ऑडियो को प्ले करते हैं,
टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
तो स्टॉप करेंगे और यहाँ पे ब्लू लाइन को यहाँ पे रखेंगे, क्योंकि टॉकिंग करना हो जहाँ पे स्टार्ट कर रहा है वहीं पे ब्लू लाइन को रखना है। उसके बाद आपको नीचे वाला लिप्स को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इस लूप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे प्ले करना है।
आम खाने चलोगी? जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू।
तो यहाँ पर ये जो कौवा है यहाँ पे टॉकिंग करना बंद कर रहा है, तो हम ब्लू लाइन को वहीं पे रखेंगे और नीचे वाले जो लिप्स है उसको सिलेक्ट करके ये जो बीच वाला ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करेंगे और फिर से यहाँ प्ले करेंगे। तो इसी तरह से आपको टॉकिंग एनिमेशन करवाना है, चाहे फ्लाइंग करते हुए करवाना हो या फिर चाहे आपको, अ, सिटिंग पोज में करवाना है, इसी तरह से आपको करवाना है। तो यहाँ पे फ्रेम कम हो गया था, इसलिए यहाँ पे फ्रेम को इंक्रीज़ कर लेते हैं, ऑडियो को फ्रेम को।
उसके बाद बैक जाते हैं, फर्स्ट फ्रेम पे जाते हैं और यहाँ पे ऑडियो को प्ले करते हैं।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? आम खाने चलोगी? जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू, मैं
तो यहाँ पे ऑडियो को स्टॉप करेंगे, इस कैरेक्टर का टॉकिंग हो गया है, बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पे फिट इन विंडो करेंगे, उसके बाद प्ले करके देखते हैं।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो?
तो यहाँ पे जो कालू कौवा है यहाँ पे टॉकिंग नहीं कर रहा है, तो इसको टॉकिंग एनिमेशन हमने अंदर तो करा दिया है लेकिन यहाँ पे नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम सेलेक्ट है। तो आपको क्या करना है, ऊपर साइड में 72 है ना यहाँ पर, तो आपको क्या करना है यहाँ पे भी 72 लिखना है क्योंकि अंदर के फ्रेम से स्टार्ट हो रहा है 1 से, इसलिए आपको यहाँ पर 72 लिखना है। उसके बाद आपको ऑडियो को प्ले करके देखना है कि सही हुआ है कि नहीं।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? आम खाने चलोगी? जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू, मैं।
तो यहाँ पर कालू कौवा का यहाँ टॉकिंग एनिमेशन हो गया है। अब टूनी चिड़िया का करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो ऑडियो का लेयर है उसको कॉपी करेंगे। उसका इस टूनी चिड़िया के अंदर डबल क्लिक करके जाएंगे तो यहाँ पे भी बहुत सारे लेयर है, तो इसको एक लेयर में करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऊपर साइड में सबसे पहले तो इसमें से की फ्रेम निकालेंगे, मतलब कि क्लियर करेंगे, और यहाँ पर ये जो क्लासिक ट्विन लगा इसको भी रिमूव करेंगे। उसके बाद फर्स्ट फ्रेम पे आ जाएंगे और यहीं पे इस पर राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू सैम्बल करके इसको एक लेयर पे करना है। जैसे ही आप इस पर डबल क्लिक करके जाएंगे अंदर तो यहाँ पे एक लेयर पे हो जाएगा। उसके बाद इसका फ्रेम जो है इसको फ्रेम को इंक्रीज़ करना है। इस तरह से इंक्रीज़ कर लेने के बाद अब आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पे एनिमेशन जो पहले दिया हुआ था वही एनिमेशन सेम यहाँ पे फिर से इसको भी देना है। इतना एनिमेशन देने के बाद अब इसके अंदर आपको डबल क्लिक करके जाना है और यहाँ पे लेयर पे राइट क्लिक करके पेस्ट लेयर, पेस्ट लेयर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे ऑडियो भी पेस्ट हो जाएगा। अब इस पर टॉकिंग करवाना है तो यहाँ पे ये जो माउथ है इसके अंदर है उसको भी हम कॉपी करके ऑडियो वाले लेयर के पास ले जाएंगे, जैसे कि कालू कौवा का किए थे वैसे ही। तो दोनों लिप्स को सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे और बैक जाएंगे और बैक जाएंगे और यहाँ पे जो ऑडियो है वहीं पे एक न्यू लेयर बनाना है और यहाँ पे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद पीछे जो माउथ है उसी के अकॉर्डिंग इसको भी सेट करना है। तो इसके साइज़ को आपको यहाँ पे देखना है, फ्री ट्रांसफॉर्म टूल से इसको साइज़ को छोटा करना है और यहाँ पे और जूम करके यहाँ पे आप अच्छे से सेट कर पाएंगे तो जूम कर लेना है और इस तरह से बिल्कुल सेम सेट कर लेना है, जैसे पहले जो माउथ है ना वैसे सेट करना है। इस तरह से सेट करने के बाद डबल क्लिक करके इसके माउथ के अंदर चल जाना है, जो पहले वाला माउथ है उसको डिलीट करना है।
डिलीट करने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे फिट इन विंडो करके अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्ले करेंगे।
के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? आम खाने चलोगी? जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू।
तो यहाँ पे टूनी चिड़िया का टॉकिंग एनिमेशन करना है तो हम क्या करेंगे, स्टॉप कर लेंगे ऑडियो को और जहाँ से टॉकिंग करना है वहीं पे ब्लू लाइन रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो माउथ है उसको जूम करना है और सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करके ये जो नीचे वाला लिप्स है माउथ का उसको सिलेक्ट करके ये जो फर्स्ट ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करना है और आपको प्ले करके देखना है और जहाँ पर स्टॉप कर हो रहा है ऑडियो को अकॉर्डिंग वहीं पे आपको स्टॉप करवाना है। ब्लू लाइन को वहीं पे रखना है और स्टॉप करना है। जैसे कि यहाँ पर स्टॉप हो रहा है तो मैं यहाँ पे ब्लू लाइन को रखती हूँ और यहाँ पर नीचे वाला माउथ को सिलेक्ट करके यहाँ पर स्टॉप कर देती हूँ बीच वाले ऑप्शन से। इसके बाद आपको ये वाले एरो से बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पे प्ले करके देखना है कि एनिमेशन सही से हो रहा है कि नहीं।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? आम खाने चलोगी? जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू, मैं
तो यहाँ पे स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद ये जो चिड़िया है वो आगे की तरफ बोलते हुए जा रही है, तो ऐसा अच्छा नहीं लग रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस चिड़िया को सेलेक्ट करेंगे और इसको फ्लिप कर देंगे। ऐसा कर देंगे कि वो कालू कौवे के पास देखते हुए टॉकिंग करे। तो हम क्या करेंगे, यहीं पे टाइमलाइन पे जहाँ से टॉकिंग स्टार्ट हो रहा है वहीं पे आपको फ्लिप करना है इस तरह से और इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव करेंगे इस तरह से। फर्स्ट फ्रेम पे अब जाते हैं और इसको प्ले करके देखते हैं।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? आम खाने चलोगी? जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू, मैं
तो यहाँ पे स्टॉप करेंगे क्योंकि ये जो चिड़िया जो टॉकिंग कर रही है इसको फ्लिप किए हैं तो ये चिपका हुआ सा लग रहा है। तो जहाँ से हमने उसको फ्लिप किया है की फ्रेम से, वहीं पे आपको इसको थोड़ा सा दूर कर देना है ताकि चिपका हुआ ना लगे। अब जाके इसको प्ले करते हैं।
हाँ कालू, मैं अपने बच्चों के लिए खाने के लिए ही कुछ लेने जा रही थी। चलो आज मैं
तो यहाँ से फ्रेम ख़त्म हो गया है, तो इसको फ्रेम को और इंक्रीज़ कर लेते हैं क्योंकि टॉकिंग सीन अभी और बाकी है। उसके बाद यहाँ पे फिर से प्ले करके देखते हैं।
चलो आज मैं अपने बच्चों के लिए मीठे मीठे आम लेकर जाऊंगी।
ऐसा कहकर दोनों जंगल
तो ये दोनों जो बातें करते उड़ते हुए जा रहे थे वो सीन यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, ये जो टूनी चिड़िया है इसको फ्लिप करके आगे की तरफ उड़ते हुए जाते हुए यहाँ पे दिखाना है। तो इस तरह से फ्लिप कर देंगे। फ्लिप करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पे प्ले करके देखते हैं कि अभी हमारा सीन कितना और कैसा बना है।
कालू टूनी के पास उड़ता हुआ आ गया।
अरे टूनी,
तो यहाँ पे फ्रेम ख़त्म हो चुका है तो यहाँ पे ऑडियो को प्ले करेंगे और ऑडियो के अकॉर्डिंग जो भी सीन है वहाँ तक हम यहाँ पे फ्रेम को इंक्रीज़ करेंगे।
उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू, मैं अपने बच्चों के लिए खाने के लिए ही कुछ लेने जा रही थी। चलो आज मैं अपने बच्चों के लिए मीठे मीठे आम लेकर जाऊंगी।
ऐसा कह कहकर दोनों जंगल की तरफ चले गए।
तो यहाँ पे सीन ख़त्म हो रहा है तो राइट क्लिक करके इंसर्ट फ्रेम कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे फ़र्स्ट फ्रेम पे फ़र्स्ट की फ्रेम पे आ जाएंगे। तो जहाँ पर इस सीन का की फ्रेम स्टार्ट हो रहा है वहीं पे आ जाना है और प्ले करके देखना है। उसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, जहाँ से टॉकिंग होना स्टार्ट हो रहा है वहीं पे हमें कैमरा जूम इन इफेक्ट देना है। तो जैसे कि यहाँ पे टॉकिंग नहीं कर रहा है तो कैमरा जूम आउट है और कालू कौवा वो टूनी चिड़िया के पास जा रहा है और जैसे ही टॉकिंग करना स्टार्ट कर रहा है वहीं पे हम जूम इन इफेक्ट देंगे। जैसे कि यहाँ पर टॉकिंग करना स्टार्ट कर रहा है तो हम एक यहाँ पे की फ्रेम लगाएंगे और यहाँ पर इस बैकग्राउंड को इस तरह से खींचेंगे और फिट इन विंडो करेंगे और इस कैरेक्टर्स को स्टेज की इस तरह से बीच में रखेंगे। उसके बाद फिर से यहाँ पे प्ले करके देखेंगे तो ये कुछ इस तरह से इफेक्ट आया जूम इन का।
जंगल में एक सुनहरा पेड़ है, सुना है उस पर मीठे मीठे आम लगे हुए हैं।
हाँ कालू, मैं अपने बच्चों के लिए खाने के लिए ही कुछ लेने जा रही थी। चलो आज मैं अपने बच्चों के लिए मीठे मीठे आम लेकर जाऊंगी।
ऐसा कहकर दोनों जंगल
तो यहाँ पे स्टॉप करना है। स्टॉप करने के बाद यहाँ पे जूम आउट होते हुए कैमरा इफेक्ट देना है। तो हम क्या करेंगे, इस लेयर पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आगे की तरफ प्ले करेंगे और यहाँ पे सीन ख़त्म हो रहा है तो यहीं पे राइट क्लिक करके इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे। स्टेज के साइज़ को छोटा करेंगे। उसके बाद इस बैकग्राउंड को इस तरह से छोटा कर लेंगे ताकि जूम आउट होता हुआ दिखे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें इस तरह से स्टेज के बीच में कैरेक्टर को आपको रखना है। उसके बाद इसमें क्लासिक ट्विन देना है। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे एक नया बैकग्राउंड ऐड करना है। तो बैकग्राउंड अगर यहाँ पे नया ऐड कर रहे हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर ब्लैंक की फ्रेम ऐड करना है। तो राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे ब्लैंक की फ्रेम ऐड कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो भी बैकग्राउंड आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो ये जो बैकग्राउंड है इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर आपको Animate सीसी में ऐसे लाना है और बीच में छोड़ना है। उसके बाद इसको स्टेज के साइज़ के अकॉर्डिंग इसको यहाँ पर बैकग्राउंड को बीच में इस तरह से लाना है और यहाँ पे स्काई को यहाँ पे जूम करना है क्योंकि स्काई को दिखाना होता है, क्योंकि यहाँ पर भी जो फ्लाइंग का सीन है वही दिखाना है कि जंगल में आगे जाती हुई रहती है चिड़िया और कौवा।
तो ये जो बैकग्राउंड है इसको हमने अब भी ऐड किया है, तो इसमें सैम्बल नहीं किया हुआ है, तो इसको सैम्बल करना पड़ेगा। तो सैम्बल करने के लिए इस पर राइट क्लिक करें और कन्वर्ट टू सैम्बल करके ओके करें। इसके बाद डबल क्लिक करके इसके अंदर जाए और फिर से इसको दोबारा से कन्वर्ट टू सैम्बल करें। उसके बाद आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पे ऑडियो को प्ले करके यहाँ पे ये देखना है कि ये जो फ्लाइंग सीन जो हम बना रहे हैं अभी वो कितना फ्रेम्स तक है। जितना फ्रेम्स तक जितना ऑडियो है उतना ही फ्रेम्स को इंक्रीज़ करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, बैक चली जाती हूँ। इस ब्लू लाइन से आगे पीछे आप कर सकते हैं ईजिली। तो मैं यहाँ पर यहाँ तक सीन है तो मैं यहाँ पर फ्रेम को इंक्रीज़ कर लेती हूँ। उसके बाद डबल क्लिक करके इसके अंदर जाके और इसका जो फ्रेम है इसको भी इंक्रीज़ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर आपको ये समझ में नहीं आएगा, जैसे कि फ्लाइंग एनिमेशन सीन बनाना है तो कितना फ्रेम्स तक बनाना है, उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक चले जाके और यहाँ पे जो लास्ट फ्रेम है वहाँ पर इस ब्लू लाइन को रखना है। उसके बाद डबल क्लिक करेंगे तो वही ब्लू लाइन वहीं पे टाइमलाइन के पास आ जाएगा। तो वहीं पे आपको एक की फ्रेम ऐड करना है और वहीं पे आपको इस बैकग्राउंड को मूव करना है। तो इस तरह से आप ये पता कर सकते हैं कि कितना फ्लाइंग एनिमेशन सीन बनाना है। उसके बाद इसमें क्लासिक ट्विन देने के बाद इसको जितना भी एक्स्ट्रा फ्रेम है उसको रिमूव करना है। अगर आपको ये बात अभी समझ में नहीं आई है तो आपको पीछे फिर से आप बैक करके देख ले वीडियोस को, फिर आपको अच्छे से समझ में आ पाएगा। तो मैं यहाँ पे फिट इन विंडो कर लेती हूँ और यहाँ पे प्ले करके देखती हूँ। तो यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड है ये अच्छे से मूव हो पा रहा है। तो अब इसमें कैरेक्टर्स को पेस्ट करना है तो मैं बैक जाती हूँ और जो पिछले फ्रेम में ये जो कैरेक्टर्स जो फ्लाइंग कर रहे हैं वही सेम कैरेक्टर्स को मैं यहाँ पे कॉपी करूँगी। तो इसको सेलेक्ट करूँगी और इन दोनों को सेलेक्ट करूँगी, उसके बाद कॉपी करूँगी, बैक जाऊँगी और ये जो फ्रेम ये यहाँ पे देखिए अंदर जाएंगे ना तो यहाँ पे की फ्रेम लग जाएगा, तो इसको क्लियर कर लेना। तो यहाँ इस की फ्रेम पे आना है और डबल क्लिक करके अंदर जाना है और एक न्यू लेयर बनाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सीन वन, सैम्बल टू और सैम्बल थर्टी सेवन। तो यहीं पे आपको कैरेक्टर्स को पेस्ट करना है और पेस्ट करने के बाद इसको साइज़ को छोटा करना है और छोटा ना करना है, यहाँ पे सही लग रहा है अभी। तो अभी इसको सामने दोनों को इस तरह से सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको देख लेते हैं, इसको डुप्लीकेट सिंबल कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर इसके अंदर टॉकिंग एनिमेशन किया हुआ है। तो अगर हम टॉकिंग एनिमेशन यहाँ से हटाते हैं तो जो पीछे सीन बना है उसमें भी हट जाएगा क्योंकि दोनों एक ही सिंबल का है। इसलिए आपको डुप्लीकेट सिंबल करने के बाद इसका टॉकिंग जो भी यहाँ पे की फ्रेम लगा टॉकिंग का उसको हटाना है। तो यही सेम चीज़ आपको टूनी चिड़िया जो है उसमें भी यही सेम प्रोसेस करना है। तो इसको हम डुप्लीकेट सिंबल करेंगे, ओके करेंगे और इसके अंदर जाएंगे और इसके लिपसिंग में जो भी की लगा है उसको हटाएंगे और ऑडियो को लेयर को हटाएंगे।
क्योंकि इस वाले में जो सीन है उसमें टॉकिंग एनिमेशन नहीं करना है। तो यहाँ आगे जाते हैं और यहाँ पर एक की फ्रेम लगा है तो इसको सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके क्लियर की फ्रेम करके बैक जाएंगे। इसके बाद इस एरो से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस ऑडियो को कट करेंगे। कट करने के बाद इसको कॉपी करेंगे, कॉपी फ्रेम करेंगे। उसके बाद अंदर जाएंगे। अंदर जाने के बाद एक न्यू लेयर बनाएंगे और यहाँ पे उस ऑडियो को पेस्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्ले करेंगे।
आम का पेड़ नहीं मिला क्योंकि कालू कौवा चिड़िया से झूठ बोलकर जो लाया था और उसे परेशान कर रहा था।
तो यहाँ पे फ्रेम ख़त्म हो गई है, जबकि सीन और है। तो हम क्या करेंगे, सीन को और बढ़ाने के लिए इस फ्रेम को और इंक्रीज़ कर लेंगे। इस तरह से सारे फ्रेम को सेलेक्ट करके इंक्रीज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर मुझे एक मिस्टेक मिल रहा है, जैसे कि फर्स्ट फ्रेम से लेकर यहाँ तक बैकग्राउंड है जो मूव हो रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कि फ्लाइंग करता हुआ जा रहा है, क्योंकि बैकग्राउंड में मूवमेंट दिया हुआ है। लेकिन इसका फ्लाइंग एनिमेशन सीन तो बहुत आगे तक है, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड मूवमेंट है वो कुछ लिमिटेड टाइम के लिए ही यहाँ पे Create किया गया है। तो हमें क्या करना है, लूप में करना है बैकग्राउंड को। तो लूप में करने का मतलब ये हो गया कि सेम चीज़ बार बार रिपीट होना। तो सेम चीज़ बार बार रिपीट होने वाला चीज़ को ही लूप बोलते हैं। तो लूप हमें बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको बैकग्राउंड को तो सबसे पहले फिर से सैम्बल करना पड़ेगा, उसके बाद उसको फिर से मूव करना पड़ेगा। तो इस बैकग्राउंड को सैम्बल करेंगे तो राइट क्लिक करेंगे और सैम्बल करेंगे, कन्वर्ट टू सैम्बल और ओके करेंगे। तो ये जो क्लासिक ट्विन लगा है इसको रिमूव कर लेंगे। उसके बाद बैकग्राउंड के अंदर जाएंगे। अब यहाँ पे हम बैकग्राउंड को मूव करेंगे तो इसका फ्रेम को इंक्रीज़ कर लेते हैं और यहाँ आगे की तरफ नाइन सेकेंड्स के आगे की तरफ एक की फ्रेम ऐड करेंगे और इस बैकग्राउंड को इस तरह से मूव कर देंगे आगे की तरफ। अब हम लेयर पे जाकर उसको क्लासिक ट्विन करेंगे ताकि ये जो बैकग्राउंड है ये स्मूथली यहाँ पे एनिमेशन यहाँ पे दिखाई दे। उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा फ्रेम है उसको रिमूव कर लेंगे और यहाँ पर फिर से रिमूव कर लेंगे और यहाँ पे प्ले करके देखेंगे तो इस तरह का हमारा एनिमेशन बन चुका है। अब यही चीज़ यहाँ पर बार बार रिपीट होता हुआ रहेगा, जितना भी फ्लाइंग सीन बना हुआ है उस सारे में। तो यहाँ पे एक जो की फ्रेम लगा है इसको क्लियर कर देते हैं और यहाँ पे फिर आप प्ले करेंगे तो ये जितना भी तक ये फ्लाइंग हो रहा है वो उतना ही तक ये जो बैकग्राउंड है वो बार बार वही रिपीट करता हुआ रहेगा। तो ऐसा लगेगा जैसे कि चिड़िया उड़ते हुए आगे की तरफ जा रही है क्योंकि बैकग्राउंड मूव हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं डिस्ट्रीब्यूट टू लेयर कर रही हूँ क्योंकि ये दोनों कैरेक्टर्स एक ही लेयर में थे, इसीलिए। अब मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर मैंने ऑडियो को यहाँ पे पेस्ट कर दिया है और यहाँ पर इस कैरेक्टर में भी ऑडियो को यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। जैसे हमने पीछे वो टॉकिंग एनिमेशन किया है वैसे ही यहाँ पे भी थोड़ा सा टॉकिंग एनिमेशन है, तो यहाँ पे भी टॉकिंग एनिमेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेम को इंक्रीज़ कर लिए है दोनों तरफ, दोनों कैरेक्टर्स में। यहाँ इस कैरेक्टर्स में नहीं हुआ था फ्रेम इंक्रीज़, तो इसमें भी कर लेते हैं। और यहाँ पर और फ्रेम इंक्रीज़ कर लेते हैं।
और यहाँ पर अब यहाँ पर टॉकिंग एनिमेशन स्टार्ट करेंगे, ऑडियो को प्ले करते हैं।
बाद आम का पेड़ नहीं मिला, क्योंकि कालू कौवा चिड़िया से झूठ बोलकर जो लाया था और उसे परेशान कर रहा था।
अच्छा टूनी, मैं
तो यहाँ पे ऑडियो को स्टॉप करेंगे और ये जो ब्लू लाइन है उसको जहाँ से कैरेक्टर बोलना स्टार्ट कर रहा है वहीं पे रखेंगे और यहाँ पर जूम इन कर लेंगे। उसके बाद जो कैरेक्टर्स का नीचे वाला लिप्स है उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे लूप वाले जो टॉकिंग वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लेंगे। तो आप फिर से ऑडियो को प्ले करके देखते हैं।
अच्छा टूनी, मैं चलता हूँ, मुझे कुछ काम।
तो यहाँ पे स्टॉप करेंगे क्योंकि यहाँ पे टूनी चिड़िया बोलने लग गई है। तो यहाँ पे हम करेंगे इसका लिपसिंग को स्टॉप। तो नीचे वाले लिप्स को क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे।
मीठे मीठे आम का पेड़ दिखाने के लिए मुझे यहाँ लाए थे, अब कहाँ जा रहे हो? अभी तो आम का पेड़ भी नहीं मिला। क्या तुमने तुमने मुझसे झूठ बोला था?
तो यहाँ से फिर से कालू कौवा का टॉकिंग स्टार्ट हो रहा है। तो हम ब्लू लाइन को यहाँ पे लाएंगे और इसके नीचे वाले लिप्स को सिलेक्ट करके यहाँ पे टॉकिंग वाला ऑप्शन को ऑन कर देंगे।
मैं तुम्हें आम का पेड़ बताता हूँ।
दूर
तो यहाँ से इस कैरेक्टर का लिपसिंग ख़त्म हो चुका है। तो इसके लिप्स को सिलेक्ट करके स्टॉप कर देंगे टॉकिंग को। उसके बाद बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद फर्स्ट फ्रेम पे जाएंगे और ये जो टूनी कैरेक्टर है इसके अंदर भी टॉकिंग करवाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके फेस के पास जूम कर लेते हैं, ऑडियो को प्ले करके देखते हैं कि कहाँ पे इसका टॉकिंग स्टार्ट हो रहा है।
चिड़िया से झूठ बोलकर जो लाया था और उसे परेशान कर रहा था।
अच्छा टूनी, मैं चलता हूँ, मुझे कुछ काम है।
तो ये चिड़िया का टॉकिंग यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो जहाँ पर चिड़िया का टॉकिंग स्टार्ट हो रहा है वहीं पे आपको टाइमलाइन पे ब्लू लाइन को रखना है। उसके बाद आपको नीचे वाला लिप्स को सिलेक्ट करके लूप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
पेड़ दिखाने के लिए मुझे यहाँ लाए थे, अब कहाँ जा रहे हो? अभी तो आम का पेड़ भी नहीं मिला। क्या तुमने मुझसे झूठ बोला था?
नहीं।
तो यहाँ पे इसका डायलॉग ख़त्म हो रहा है तो इसका लिपसिंग को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे स्टॉप कर देंगे। अब यहाँ पे बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद फिट इन विंडो करेंगे और यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम पे जाकर यहाँ पे प्ले करेंगे।
बहुत दूर जाने के बाद आम का पेड़ नहीं मिला, क्योंकि कालू कौवा चिड़िया से झूठ बोलकर जो लाया था और उसे परेशान कर रहा था।
अच्छा टूनी,
तो यहाँ पर कालू कौवा का डायलॉग स्टार्ट हो रहा है। तो जब भी ये कालू कौवा यहाँ पे टॉकिंग करेगा तो यहाँ पे जो टूनी चिड़िया है वो आगे की तरफ उड़ते हुए नहीं जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसको सामने इस तरह से उड़ाते हुए जाएंगे, ऐसा लगे कि हाँ टूनी चिड़िया कालू कौवे का बात सुन रही है। तो इस तरह से आपको ट्रांसफॉर्म कर लेना है, फ्लिप कर देना है।
मुझे कुछ काम है।
अरे ऐसे कैसे? तुम तो मीठे मीठे आम का पेड़ दिखाने के लिए मुझे यहाँ लाए थे, अब कहाँ जा रहे हो? अभी तो आम का पेड़ भी नहीं मिला। क्या तुमने मुझसे झूठ बोला था?
नहीं नहीं, आओ मैं तुम्हें आम का पेड़ बताता हूँ।
तो ये सीन बन चुका है, अब हम बैक जाएंगे और यहाँ पे प्ले करके देखेंगे।
बहुत दूर जाने के बाद आम का पेड़ नहीं मिला क्योंकि कालू कौवा चिड़िया से झूठ बोलकर चुराया था और और उसे परेशान कर रहा था।
अच्छा।
तो यहाँ से सीन ख़त्म हो रहा है। तो यहाँ पे एक लास्ट ऐड करेंगे की फ्रेम को, उसके बाद यहाँ पे कैमरा जूम इन इफेक्ट करेंगे। तो इसको हम क्या करेंगे, बैकग्राउंड को जूम करेंगे और कैरेक्टर्स को बीच में रखेंगे स्टेज के, और यहाँ पे Create क्लासिक ट्विन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे अब ऑडियो को प्ले करके देखते हैं।
मुझे कुछ काम है।
अरे ऐसे कैसे, तुम तो मीठे मीठे आम का पेड़ दिखाने के लिए मुझे यहाँ लाए थे, अब कहाँ जा रहे हो? अभी तो आम का पेड़ भी नहीं मिला। क्या तुमने मुझसे झूठ बोला था?
नहीं नहीं, आओ मैं तुम्हें आम का पेड़ बताता हूँ।
तो यहाँ तक हम फ्रेम को इंक्रीज़ करेंगे क्योंकि यहाँ तक हमने सीन Create कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पे फिट इन विंडो कर लेती हूँ और जहाँ से मैंने अभी फ्लाइंग एनिमेशन बनाया है, सीन बनाया है, वहाँ पर जाकर स्टार्टिंग से प्ले करते हैं।
गए। बहुत दूर जाने के बाद आम का पेड़ नहीं मिला क्योंकि कालू कौवा चिड़िया से झूठ बोलकर चुराया था और उसे परेशान कर रहा था।
अच्छा टूनी, मैं चलता हूँ, मुझे कुछ काम है।
अरे ऐसे कैसे, तुम तो मीठे मीठे आम का पेड़ दिखाने के लिए मुझे यहाँ लाए थे, अब कहाँ जा रहे हो? अभी तो आम का पेड़ भी नहीं मिला। क्या तुमने मुझसे झूठ बोला था?
नहीं नहीं, आओ मैं तुम्हें आम का पेड़ बताता हूँ।
दूर।
तो यहाँ पे स्टॉप करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 98 फ्रेम के कुछ आगे फ्रेम्स तक यहाँ पे एडिटिंग कंप्लीट हुआ है। तो इतना एडिटिंग करने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना होगा, सेव एज करना होगा। तो फाइल में जाएंगे और यहाँ पे सेव कर देंगे। इसको आप कंट्रोल एस करके भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसे करने से क्या होगा कि आपका जो लैपटॉप बंद हो जाएगा तब भी ये फाइल आपका सेव रहेगा। तो कंट्रोल एस या फिर फाइल में जाके सेव करना, ये प्रोसेस आपको बार-बार करना है। तो अगर आप फाइल में जाके करेंगे तो वहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, तो किसी किसी को वो दोनों ऑप्शन सेम सा लगेगा। एक आता है सेव का और एक आता है सेव एज का। तो सेव एज तब करते हैं जब आप यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट ओपन करके उसमें काम कर लेते हैं, तो उसको आपको सेव करने के लिए, उस प्रोजेक्ट को सेव करने के लिए सेव एज करना होता है। और सेव तब करना होता है, सेव का ऑप्शन पे तब क्लिक करना होता है जब आप उस प्रोजेक्ट पे डेली काम कर रहे हैं और अपडेट करने के लिए उसको आपको सेव करना पड़ेगा, या फिर कंट्रोल एस करके भी आप उसको अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे 98 सेकेंड्स तक यहाँ पे स्टोरी का एडिटिंग हो चुका है।
हैं।
तो इससे आगे का एडिटिंग अगले class अगले वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। आपके कमेंट को देखकर मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है, इसीलिए आप कमेंट करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।